समुंद्र की तेज लहर में टूब रही थी एक बच्ची और तभी हनुमान जी ने दिखाया एक ऐसा चमतकार जिसे देखने वाले भी रह गए दंग नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चनल में आप सभी का हाद इक स्वागत है आप देख रही है हनुमान दर्शन महराष्ट्र के मुंबई शहर में विमल नाम का एक व्यक्ति रहा करता था वो एक लंबे अर्से से बवन पुत्र बचरंग बली की पूजा बाट किया करता विमल एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता था और अपनी पत्नी और छे साल की एक बेटी के साथ रहता था विमल वैसे तो नित्य नियमनुसार बचरंग बली के मंदिव चाता और साथ ही प्रतियेक मंगलवार को उपवास भी गया करता उसके जीवन में जब भी कोई समस्य आती तब वो परिशान हुए सीधे बचरंग बली की शरण में चला जाया करता विमल का मानना था कि जब कोई साहयता का मार्ग ना मिले तब बचरंग बली ही उसकी साहयता करेंगे विमल अपने परिवार से अत्यधिक प्रेम करता था विमल अपने परिवार के साथ सुख में जीवन व्यतीत कर रहा था परंतु उसके जीवन में एक ऐसा संकट आने वाला था जिसके उसने कभी भी कल्पना नहीं की थी और वो उसे आने वाले संकट की भनक भी नहीं थी एक दिन विमल के दफ्तर से उसे अवकाश मिला तो उसने अपने परिवार के साथ बाहर घुमने जाने की योशना बनाई कुछ ही देर बाद अपने परिवार को लेकर वो निकल गया वो सभी पूरे दिन जगा जगा पर घूमने के बाद शाम के सुमे मुंबई से लगे समुंदर तट जूहू बीच पर जा पहुँचे विमल अपनी पतनी के साथ समुंदर के किनारे पैठा हुआ था और उसकी छे साल की बेटी वहीं पर खेल रही थी वहां मौजूद सभी लोगों के होश उट चुके थी पानी की एक तेज लहर से विमल की बेटी का पैर फिसल किया और वो लहर के साथ ही पानी में बह गई गई छे साल की बच्ची तेज आवाज में चिला रही थी अपनी बेटी की चीक सुनकर विमल पानी के तरफ भागा परंतु तेज लहरों के बीच उसे अपनी बेटी कहीं नज़र नहीं आई विमल आसपास मौजूद लोगों से मदद की गौहा लगाने लगा परंतु उसकी मदद के लिए कोई भी आगे नहीं आया और पानी में चला किया तब सब लोगों ने उस वानर की द्रफ ध्यान नहीं दिया था परंतु कुछ देर बाद सभी ने देखा कि एक वानर समुंदर के बीच में विमल की छे साल की बेटी को बाहर निकाल ले आया है और उसे किनारे पर छोड़ कर जाने लगा विमल उसकी पत्नी बच्ची के कले से लिपट गए वहां मौझूद सभी लोग चाते वे वानर को देख रहे थे उन सभी की आखों के आगे कुछी बलों में वो वानर अपने आप भी गायब सा हो गया सभी की आखे फटी की फटी रह गई किसी को भी कुछ समझ नहीं आया कि ये चमतकार आखिर कैसे हुआ परंतु विमल समझ गया कि बचरंग बली ने उसकी प्राटना सुन ली है और उन्होंने ही उसकी पुत्रे की प्राणों की रक्षा की है दोस्तो इस विशे में आपका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें चैनल अगर आपको पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और हाँ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें मिलें गली बार एक नई खास वीडियो के साथ अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देखतो रहिए अनुमान तर्शन